हेलो दोस्तों, Khan Medical Lecture चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गांव के डॉक्टरों के बारे में कि गांव के डॉक्टर कौन से मर्ज़ में कौन सी antibiotic tablet देते हैं। बहुत सारी antibiotic के बारे में हम जानेंगे, सारी जानकारी आपको देंगे जो कि गांव के डॉक्टर ज़्यादातर antibiotic इस्तेमाल कर रहे हैं, वो किस किस बीमारी में कौन सी antibiotic दे रहे हैं, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। तो अगर आप दोस्तों मेडिकल के स्टूडेंट हैं, फार्मासिस्ट हैं या आप प्रैक्टिस करते हैं, क्लिनिक चलाते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले आती है मोक्सीकाइंड सी वी छः सौ पच्चीस। ये जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर मेडिसिन है antibiotic, जो कि गांव के डॉक्टर चलाते हैं। इसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लोविनेट होता है। आप देख सकते हैं मैनकाइंड कंपनी द्वारा ये बनाई जाती है। बहुत ज़्यादा चलने वाली antibiotic है, ज़्यादातर गांव के डॉक्टर इसको चलाते हैं। तो इसका जो यूज़ करते हैं वो करते हैं आई इन्फेक्शन, मतलब आंखों में किसी के इन्फेक्शन हो जाता है पेशेंट के, आंखों में किसी भी तरह का संक्रमण, तब इसको देते हैं। या फिर एयर इन्फेक्शन, कान में किसी के इन्फेक्शन हो जाता है, किसी बच्चे के या बड़े के किसी के भी, तब देते हैं ये डॉक्टर। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसको देते हैं डॉक्टर। या फिर इंजरी, अगर किसी के चोट लग जाती है, घाव हो जाता है, तो उसे घाव को ठीक करने में भी इसको दिया जाता है। फिर नेक्स्ट आती है antibiotic गुडसेफ प्लस tablet. ये भी जो है ज़्यादातर डॉक्टर इसको इस्तेमाल में लेते हैं। इसके अंदर सिफोडॉक्सिम और ऑफ्लॉक्सासिन होता है। इसके अंदर दो कॉम्बिनेशन होते हैं और इसका भी बहुत ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है। इसके अगर हम यूज़ की बात करें तो टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार में इसे जो है डॉक्टर देते हैं। या फिर किडनी इन्फेक्शन, किसी के गुर्दों में इन्फेक्शन हो जाता है तब इसको देते हैं। या फिर यूटीआई इन्फेक्शन, मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका मतलब होता है पेशाब की नली में संक्रमण, किसी के भी पेशाब की नली में अगर संक्रमण हो जाता है तो उसे हम यूटीआई इन्फेक्शन कहते हैं, तो उसमें इसको डॉक्टर देते हैं। या साइनाइटिस, दोस्तों साइनाइटिस जो है एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें नज़ला रहता है, ज़रा सा ही मौसम बदलता है, किसी को छींके ज़ुकाम होने लगता है, तो उसे हम साइनाइटिस बोलते हैं, तो उसमें भी जो है डॉक्टर इसको देते हैं। फिर नेक्स्ट आती है सेफाकाइंड। आप देख सकते हैं सेफाकाइंड tablet जो कि 500 सौ एम जी की पैकेजिंग में आती है, इस तरह की होती है। ये भी ज़्यादातर डॉक्टर इसे इस्तेमाल में लेते हैं। और इसके अंदर ये होता है सेफेरोक्सिम होता है, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होती है ये। और इसकी अगर हम यूज़ की बात करें कि ये कब दी जाती है, तो ये हेड इंजरी, जब किसी के सर में चोट लग जाती है, सर फट वगैरह जाता है, तब इसे डॉक्टर देते हैं। या फिर थ्रोट स्वेलिंग, थ्रोट स्वेलिंग मतलब किसी के हलक में सू, सूजन आ जाती है कुछ ठंडा गर्म खा लेने की वजह से, तो तब भी हम इसको देते हैं। या फिर आई इन्फेक्शन, आंखों में कोई इन्फेक्शन हो जाता है तब इसको हम इसको जो है डॉक्टर देते हैं। या फिर लंग्स इन्फेक्शन, मतलब फेफड़ों में इन्फेक्शन है, किसी के फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी जो है इसको डॉक्टर यूज़ में लेते हैं। फिर नेक्स्ट आती है मेट्रोजिल 400 टैबलेट, आप देख सकते हैं मेट्रोजिल 400, ये 200 की पैकेजिंग में भी आती है और 600 की पैकेजिंग में भी आती है। तो दोस्तों ये जो है बहुत अच्छी antibiotic होती है, इसके अंदर मेट्रोनिडाजोल होता है, काफ़ी पॉपुलर है। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब दी जाती है, तो ये दी जाती है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन का मतलब होता है किसी के अगर कुछ गैस का दर्द वगैरह अड़ जाता है, गैस से इन्फेक्शन हो जाता है आंतों के अंदर गैस की वजह से, तो उस इन्फेक्शन को दूर करने में ये इस्तेमाल में ली जाती है। या फिर UTI infection, urinary tract infection, मूत्र नली में इन्फेक्शन हो जाता है, पेशाब की जगह पे इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसको दिया जाता है। या फिर sexually transmitted disease, sexually transmitted disease का मतलब कोई सेक्स संबंधित बीमारी होती है, इन्फेक्शन होता है, तब भी इसको हम देते हैं। या फिर बोन इन्फेक्शन, मतलब अगर किसी की हड्डियों में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी जो है हम इसको जो है डॉक्टर इसको देते हैं दोस्तों। फिर नेक्स्ट आती है लेंजोफोर्स 600 टैबलेट, आप देख सकते हैं लेंजोफोर्स 600, ये भी ज़्यादातर गाँव में डॉक्टर इसको इस्तेमाल में लेते हैं। और इसके अंदर जो कंटेंट होता है, साल्ट होता है, वो लेंजोलिड होता है। बहुत अच्छी और काफ़ी महंगी antibiotic होती है ये। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब दी जाती है, तो ये दी जाती है नमूनिया, जब किसी को नमूनिया हो जाता है तब ये डॉक्टर जो है इसको इस्तेमाल में लेते हैं। या फिर थ्रोट स्वेलिंग, थ्रोट स्वेलिंग मतलब हलक में सूजन हो जाती है, गले में सूजन, तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस एक फेफड़ों की बीमारी होती है जिसमें फेफड़ों की नली के अंदर जो है इन्फेक्शन हो जाता है, तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। या फिर अस्थमा, जब किसी को अस्थमा मतलब दमा हो जाता है तब इसको इस्तेमाल में लेते हैं डॉक्टर। फिर नेक्स्ट आती है वाइब्रोमाइसिन, वाइब्रामाइसिन आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी antibiotic है वाइब्रामाइसिन, जो कि हंड्रेड एम जी की पैकेजिंग में आती है। और इसके अंदर जो ये साल्ट होता है वो डॉक्सीसिलिन है, हैक्सिलेट होता है, डॉक्सीसिलिन हैक्सिलेट आप देख सकते हैं। और इसके अगर हम यूज़ की बात करें कि कब देते हैं डॉक्टर, तो इसको देते हैं एकने, जब किसी के दाने निकलते हैं, मतलब मुहासे निकलते हैं चेहरे पर, तब इसको दिया जाता है। या फिर नमूनिया, नमूनिया हो जाने पर इसको देते हैं डॉक्टर। या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको देते हैं। ये इसके तीन यूज़ होते हैं। फिर नेक्स्ट आती है सिप्लॉक्स 500 टैबलेट, आप देख सकते हैं सिप्लॉक्स 500 टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टैबलेट है। इसके अंदर सिप्रोफ्लॉक्सासिन हाइड्रोक्लोराइड होता है, काफ़ी ज़्यादा चलने वाली antibiotic है। इसको भी जो है गाँव में डॉक्टर इस्तेमाल में लेते हैं। तो इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो किया जाता है माइल्ड फीवर। माइल्ड फीवर मतलब किसी को हल्का मुल्का बुखार आ जाता है, मौसमी बुखार जिसे बोलते हैं, मौसम चेंज होने की वजह से, तब इसको दिया जाता है। या फिर टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार में भी हम इसको देते हैं, डॉक्टर देते हैं। या फिर स्किन एलर्जी, स्किन में किसी भी तरह की एलर्जी हो जाती है, चुल हो जाती है, तब भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। फिर नेक्स्ट और लास्ट हमारी antibiotic आती है ज़ीफ़ी 200, आप देख सकते हैं ज़ीफ़ी 200, जिसके अंदर जिससे सेफेक्सिम होता है। और इसका अंदर जो सिफेक्सिम होता है उसका जो यूज़ किया जाता है दोस्तों, डॉक्टर करते हैं, वो करते हैं टाइफाइड फीवर, मियादी बुखार में, और किडनी इन्फेक्शन, गुर्दों में इन्फेक्शन हो जाता है तब करते हैं, या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में इन्फेक्शन हो जाता है तब भी इसको जो है यूज़ में लेते हैं। तो दोस्तों हमने सभी तरह की आपको antibiotic tablet बता दी जो कि आजकल गांव में डॉक्टर इस्तेमाल कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।